Hello guys, welcome to Zaika and flavour. तो चलिए फ्रेंड्स, आज हम लोग बनाएंगे vrat ke liye thali. ये थाली मैंने bina namak की तैयार की है, इसमें मैंने नमक नहीं डाला है। तो इस थाली को आप किसी भी vrat में खाइए, शिवरात्रि हो या नवरात्रि हो, किसी भी vrat में खाइए जिसमें आप नमक नहीं खाते हैं। और अगर नमक खाते हैं तो इसमें मखानों में और फ्रूट सैलेड में आप नमक भी डाल सकते हैं। इसमें मैंने प्रोटीन, विटामिन्स, कार्बोहाइड्रेट सभी चीज़ों का ख्याल रखा है, तो आपको भरपूर मात्रा में प्रोटीन, विटामिन्स और कार्बोहाइड्रेट मिलेगा इस थाली में आपको। तो चलिए रेसिपी को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले बनाएंगे हम लोग गाजर की खीर। गाजर की खीर खाने में बहुत टेस्टी लगती है और vrat में अगर आप खाते हैं तो आपको बहुत ही ज़्यादा एनर्जी देगी और आपका पेट एकदम भरा भरा सा लगेगा। तो यहाँ पर ले लीजिए आप 200 से 250 ग्राम गाजर, उसके आगे पीछे के पोर्शन को थोड़ा थोड़ा का, काट कर हटा दीजिए और गाजरों को छील लीजिए, धोकर ले लीजिए। फिर इसके छोटे छोटे टुकड़े कर लीजिए इस तरीके से। अब क्या करिए, एक प्रेशर कुकर लीजिए, उसमें सभी गाजरों को डाल दीजिए और एक गिलास पानी डाल दीजिए। अब इसको 3 सीटी लगाकर गाजरों को बॉईल कर लीजिए। ये देखिए गाजर हमारे उबलकर एकदम सॉफ्ट हो गई हैं। इसको मैंने छेद वाली डलिया में रखा है ताकि इसका जो एक्स्ट्रा पानी हो वो सब निकल जाए। अब क्या करिए, एक थाली में गाजरों को पलटाइए और इसको अच्छे से मैश कर लीजिए। हाथों से या मैशर से गाजरों को अच्छे से मैश कर लीजिए। ये देखिए हमारी गाजर अच्छे से मैश हो गई हैं और खीर में डालने के लिए मैंने यहाँ पर थोड़ा सा बादाम और काजू लिए हैं। खीर बनाने के लिए यहाँ पर लिया मैंने आधा लीटर दूध। ये फुल फैट दूध है फ्रेंड्स। तो चलिए अब खीर बनाते हैं। गैस पर एक कढ़ाई रखिए, उसमें डाल दीजिए एक छोटा चम्मच शुद्ध घी। घी थोड़ा सा गर्म हो जाए तो उसमें सबसे पहले आप काजू और बादाम को थोड़ा सा भून कर निकाल लीजिए। अब उसी कढ़ाई में जिसमें थोड़ा सा घी बचा हुआ है उसी में अपनी गाजर डाल दीजिए और गाजर को 1 से 2 मिनट लगातार चलाते हुए भून लीजिए। इस तरीके से गाजर की खीर बनाएंगे तो फ्रेंड्स बहुत ही टेस्टी बनती है, आपको खाने में बहुत ही अच्छी लगेगी और आपको काफ़ी एनर्जी देगी। तो देखिए हमने गाजर को अच्छे से यहाँ पर भून लिया है 1 से 2 मिनट। अब इसमें डाल दीजिए दूध। दूध के साथ गाजरों को बहुत अच्छे से चलाकर मिक्स कर दीजिए। अब जब खीर में उबाल आने लगे तब इसमें चीनी डाल दीजिए। तो देखिए हमारी खीर में उबाल आना शुरू हो गया है। तो यहाँ पर डाल दीजिए आप लोग आधा कटोरी चीनी, यानी कि 6 से 7 छोटा चम्मच चीनी। अगर आप लोग कम ज़्यादा पसंद करें तो फिर अपने हिसाब से आप एडजस्ट कर सकते हैं चीनी को। तो देखिए खीर पकते पकते यहाँ पर काफ़ी गाढ़ी हो गई है। चीनी डालने के बाद 6 से 7 मिनट आप खीर को पका लीजिए और मीडियम फ्लेम पर। और यहाँ पर खीर में डालने के लिए 2 इलायची का पाउडर बनाकर तैयार कर लीजिए।
ये देखिए खीर लगभग हमारी पक चुकी है, काफ़ी गाढ़ी हो गई है पकते पकते और एकदम इसका टेक्सचर बढ़िया हो गया है। तो अब लास्ट में इसमें डाल दीजिए इलायची का पाउडर। किनारे किनारे जो मलाई जैसा जम जाता है उसको भी आप खरोच कर इसी खीर में मिक्स करते जाइए। ये इलायची का पाउडर डाल के बहुत अच्छे से मिक्स कर लीजिए खीर के साथ। फ्रेंड्स, अगर आप चैनल पर नए हों तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। ये देखिए हमारी खीर बन चुकी है, बहुत ही टेस्टी खीर बनी है। तो इसको चलिए गार्निश कर लेते हैं अपने काजू और बादाम के साथ। ये देखिए बहुत ही टेम्पटिंग लग रही है खीर, बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार हो गई है। तो इसको ज़रूर ट्राई कीजिए। चलिए अब बनाते हैं हम लोग आलू का हलवा। फ्रेंड्स, आलू का हलवा भी व्रत में काफ़ी अच्छा लगता है और ये काफ़ी एनर्जी देने वाला होता है। इसमें कार्बोहाइड्रेट पर्याप्त मात्रा में होता है, तो इसको आप लोग ज़रूर बनाइए व्रत में। तो देखिए पाँच उबले आलू लिए थे मैंने मीडियम साइज़ के, उनको मैंने अच्छे से मैश कर लिया है यहाँ पर। तो चलिए हलवा बनाते हैं। गैस में एक पैन रख दीजिए या फिर कढ़ाई रख दीजिए। इसमें डाल दीजिए दो छोटे चम्मच शुद्ध घी या फिर एक बड़ा चम्मच शुद्ध घी। घी थोड़ा सा गर्म हो जाए फिर ये मैश किया हुआ अपना आलू डाल दीजिए। आलू को घी में अच्छे से एक से दो मिनट भून लीजिए। आलू को लगातार चलाते हुए भूनिए फ्रेंड्स, क्योंकि ये आलू काफ़ी ड्राई होता है तो वो फिर नीचे पैन में लगने लगता है, चिपकने लगता है, इसलिए इसको लगातार चलाते रहिए। अब इसमें डाल दीजिए टेस्ट के अकॉर्डिंग चीनी। तो यहाँ पर डाल दीजिए आलू आठ से दस छोटा चम्मच चीनी। कम ज़्यादा पसंद करें तो फिर अपने हिसाब से आप लोग चीनी ले लें। यहाँ पर आठ से दस चम्मच परफेक्ट रहेगी एकदम, क्योंकि आलू में बिल्कुल मिठास नहीं होती है, तो आठ चम्मच या दस चम्मच डाल लीजिए छोटा चम्मच चीनी। चीनी डालकर हलवे को फिर से लगातार चलाते पका चलाते रहिए और पकाते रहिए। जब हलवा पक जाए तो आखिरी में डाल दीजिए इसमें एक इलायची का पाउडर। फ्रेंड्स, हलवे को आप जितना ज़्यादा थोड़ा भून देंगे और तो उसका टेस्ट बहुत ही अच्छा लगेगा, काफ़ी अच्छा लगता है आलू का हलवा। भुनने के बाद इसका टेस्ट काफ़ी अच्छा हो जाता है। तो आप लोग लास्ट में एक चम्मच और घी इसमें डालकर थोड़ा सा भून लीजिए हलवे को, तो काफ़ी सौंधा टेस्ट हो जाता है इसका और अच्छा लगता है।
और vrat में अगर खाएँगे तो पेट काफ़ी भरा भरा सा लगता है और भूख भी नहीं लगती है। तो आप अगर नमक नहीं खाते हैं vrat में तो आलू का हलवा, गाजर की खीर, कोई भी चीज़ बनाकर ट्राई कीजिए आप लोग, तो आपको बहुत पसंद आएगी। तो लीजिए हमारा आलू का हलवा बनकर एकदम तैयार है। ये देखने में काफ़ी अच्छा लग रहा है और खाने में बहुत टेस्टी लगता है। तो चलिए हमारी दो रेसिपी कंप्लीट हो चुकी हैं। अब बनाते हैं तीसरी रेसिपी अपनी। तो यहाँ पर एक गैस में कढ़ाई रख दीजिए, उसमें डाल दीजिए दो छोटे चम्मच शुद्ध घी और उसमें डाल दीजिए पचास से सौ ग्राम मखाना, जितने आप पसंद करें उतने मखाना ले लीजिए। इनको लो फ्लेम पर लगातार चलाते हुए आप लोग भून लीजिए जब तक ये थोड़े सी क्रिस्पी ना हो जाएं। तो चार से पाँच मिनट का टाइम लगता है फ्रेंड्स मखाना को भूनने में। तो मखाना आप ये मखाना ये देखिए हमारे मखाना यहाँ पर भुन चुके हैं, दबाने से एकदम अच्छे से टूट रहे हैं। और फ्रेंड्स इन मखानों को आप चाय के साथ भी ले सकते हैं vrat के दिन, या फिर अपनी थाली में रखकर खाइए, काफ़ी अच्छे लगेंगे ये। अगर आप लोग नमक खाते हैं तो इसी समय इसमें vrat वाला नमक डाल लीजिए कढ़ाई में ही, तो अच्छे से इसमें कोटिंग हो जाती है नमक की। तो यहाँ पर फ्रेंड्स मैंने फ्रूट सैलेड भी काट कर रखा है। फ्रूट सैलेड में मैंने लिए हैं केला, पपीता, अंगूर, अनार और सेब। आप लोग चाहें तो यही वाले फ्रूट्स ले लें या फिर अपने मनपसंद कोई भी फ्रूट्स ले लीजिए। फ्रूट्स में फ्रेंड बहुत ज़्यादा विटामिन्स होते हैं, तो vrat के दिन आपको इसमें कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, विटामिन सब कुछ मिल जाएगा। मखाना में बहुत ज़्यादा प्रोटीन होता है, फ्रूट्स में विटामिन्स होते हैं और आलू में कार्बोहाइड्रेट होता है और गाजर में भी विटामिन्स होता है। तो आपको इस थाली में सब कुछ मिलेगा फ्रेंड्स, बहुत ही ज़्यादा एनर्जी मिलेगी vrat के दिन। अगर आप इस थाली को बनाते हैं तो ज़रूर ट्राई कीजिए और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। तो फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।